Supreme Court से दो बहुत बड़ी खबर है। पहली खबर है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ा झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट का यह करारा तमाचा दोस्तों न सिर्फ केजरीवाल के मुंह पर है, बल्कि उन तमाम विपक्षी नेताओं को भी है जो मोदी के खिलाफ में अक्सर अंट संट हरकतें करते दिखाई देते हैं। वहीं दूसरी ओर घोटालों के आरोपों पर पर्दा डालने वाले अरविंद केजरीवाल के नेता सत्येंद्र जैन पर भी सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ा अपडेट है। इन दोनों ही मामलों का हम इस रिपोर्ट में राजनीतिक विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। सबसे पहले बात कर लेते हैं अरविंद केजरीवाल को लगे 11,000 वोल्ट के झटके की। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री पर सवाल उठाकर के दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल कानूनी और अदालती पचड़ों में घिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। गुजरात यूनिवर्सिटी की ओर से दायर मानहानि के केस में सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है अरविंद केजरीवाल को। दरअसल सर्वोच्च अदालत ने केजरीवाल की उस याचिका को सिरे से खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने उनके हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती दी थी। अरविंद केजरीवाल ने सुप्रीम कोर्ट से अपने खिलाफ आपराधिक मानहानि केस पर रोक की मांग की थी। गुजरात यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार पीयूष पटेल ने अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह के खिलाफ में डिफेमेशन सूट यानी कि मानहानि का केस दायर करवाया था। आरटीआई एक्ट के तहत पीएम मोदी की डिग्री को लेकर मांगी गई सूचना उपलब्ध कराने के मुख्य सूचना आयुक्त के आदेश पर गुजरात की हाईकोर्ट ने रोक लगा दी थी। इसके बाद में कथित तौर पर दोनों नेताओं ने गुजरात यूनिवर्सिटी पर कुछ टिप्पणियां की थी। जस्टिस संजीव खन्ना और एसवीएन भट्टी ने कहा कि याचिका पर नोटिस नहीं जारी कर रहे हैं क्योंकि मामला गुजरात हाईकोर्ट के सामने अभी भी पेंडिंग है और 29 अगस्त को इस मामले को लेकर के गुजरात की हाईकोर्ट में हियरिंग होनी है। बेंच ने कहा कि गुजरात यूनिवर्सिटी और अरविंद केजरीवाल अपनी शिकायतें हाईकोर्ट के सामने रख सकते हैं। अरविंद केजरीवाल की ओर से पेश हुए वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि हाईकोर्ट ने मानहानि केस में अंतरिम राहत देने से साफ तौर पर इनकार कर दिया है, जो कि गलत है। वैसे जब भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो फैसले आते हैं अगर विपक्ष के अनुरूप नहीं है तो उन्हें सुप्रीम कोर्ट के फैसले भी गलत लगने लगते हैं। यूनिवर्सिटी की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि केजरीवाल ने तथ्यों को छिपाया। गुजरात हाईकोर्ट ने 11 अगस्त को अरविंद केजरीवाल और संजय सिंह की याचिका को खारिज कर दिया था, जिसमें उन्होंने आपराधिक मानहानि की सुनवाई पर अंतरिम रोक की मांग की थी। इससे पहले गुजरात की मेट्रोपॉलिटन अदालत ने अरविंद केजरीवाल और संजय सिंह को अपने कथित अपमानजनक बयानों को लेकर तलब किया था। इस मामले की सुनवाई 31 अगस्त को होनी है। आम आदमी पार्टी के दोनों नेताओं ने समन को सेशंस कोर्ट में दर सेशंस कोर्ट में चुनौती दी थी और सेशंस कोर्ट ने 7 अगस्त को अंतरिम रोक लगाने वाली जो याचिका थी उसको साफ तौर पर खारिज कर दिया था। इसके बाद में हाई कोर्ट गए थे वो और सेशंस कोर्ट में पुनर्विचार याचिका पर अब 16 सितंबर को सुनवाई होनी है। केवल केजरीवाल ने सर्वोच्च अदालत में हाई कोर्ट के 11 अगस्त के फैसले को चुनौती देते हुए यह याचिका दायर की थी। पटेल की ओर से दी गई शिकायत के मुताबिक दोनों नेताओं ने पीएम मोदी की डिग्री को लेकर के गुजरात यूनिवर्सिटी को निशाने पर रखते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान और ट्विटर हैंडल पर अपमानजनक बातें कही थी। शिकायत में कहा गया है कि अरविंद केजरीवाल और संजय सिंह के बयानों से यूनिवर्सिटी की प्रतिष्ठा को चोट पहुंची है। पटेल ने अपनी शिकायत में कहा कि उनके बयान व्यंग्यात्मक थे और जानबूझ करके विश्वविद्यालय की प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाने की एक नापाक कोशिश की गई थी। अब रुक कर लेते हैं अगली खबर का। दरअसल उच्चतम न्यायालय ने धन शोधन के एक मामले में दिल्ली के पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन, जो कि अरविंद केजरीवाल के बहुत ही ज्यादा खास बताए जाते हैं, उनकी अंतरिम जमानत की अवधि को दरअसल सोमवार को पांच सप्ताह के लिए बढ़ा दिया है। इस मामले की जांच इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की स्पेशल टीम कर रही है। न्यायमूर्ति ए एस बोपन्ना और न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी की पीठ को जैन की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने सूचित किया कि 21 जुलाई को उनकी रीढ़ की हड्डी की सर्जरी हुई थी और उन्हें ठीक होने के लिए समय चाहिए। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की ओर से पेश अतिरिक्त solicitor general ASG SV Raju ने कहा कि वो अंतरिम जमानत बढ़ाने का विरोध नहीं कर रहे हैं। सुनवाई के दौरान एक समय ऐसा भी आया जब इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की स्पेशल टीम ने मेडिकल आधार पर जैन की जमानत को आगे बढ़ाने का कड़ा विरोध किया, क्योंकि इन्हें अच्छी तरीके से पता है कि अगर इन्हें कोर्ट से कोई राहत मिलने की उम्मीद है तो वो है मेडिकल ग्राउंड, और उसी के बेसिस पर बार-बार गुहार लगाई जा रही है। एजेंसी ने कहा कोर्ट में कि जैन के स्वास्थ्य पर स्वतंत्र मूल्यांकन करने की जरूरत है और जरूरत पड़ी तो वो सत्येंद्र जैन को स्विमिंग पूल ले जाने को तैयार हैं। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की ओर से पेश एएसजी राजू ने कहा कि वो जेल में एक स्विमिंग पूल चाहते हैं, हर कोई इसे वहन नहीं कर सकता। अगर जरूरत पड़ी, अगर वो उनकी फिजिकल थेरेपी का हिस्सा है तो वो उन्हें एक स्विमिंग पूल में ले जा सकते हैं, लेकिन एम्स में मेडिकल परीक्षण करवाया जाए क्योंकि झूठ के आधार पर भी इस रिपोर्ट को तैयार करवाया जा सकता है। अभी की सलाह देखिए, उन्हें शावर में खड़े होकर के नहाना है। राजू ने कहा कि जांच एजेंसी चाहती है कि अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स या फिर किसी अन्य अस्पताल द्वारा जैन के स्वास्थ्य के संबंध में स्वतंत्र जांच का अनुरोध करने वाले उसके आवेदन पर अगली तारीख पर सुनवाई हो।
पीठ ने मामले की सुनवाई पांच सप्ताह बाद तय की है और सुप्रीम कोर्ट ने 10 जुलाई को चिकित्सा आधार पर जैन को दी गई अंतरिम जमानत 24 जुलाई तक फिलहाल बढ़ा दी थी। शीर्ष अदालत ने 26 मई को जैन को चिकित्सा आधार पर 6 सप्ताह के लिए अंतरिम जमानत देते हुए कहा था कि एक नागरिक को अपने खर्च पर निजी अस्पताल में अपनी पसंद का इलाज कराने का अधिकार है। ईडी ने जैन को कथित तौर पर उनसे जुड़ी चार कंपनियों के माध्यम से धन शोधन के आरोप में पिछले साल 30 मई को गिरफ्तार किया था। इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज ने साल 2017 में जैन के खिलाफ दर्ज की गई केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई की प्राथमिकी के बाद उन्हें भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम यानी कि पीएमएलए के तहत गिरफ्तार किया था। सीबीआई द्वारा दर्ज मामले में जैन को 6 सितंबर 2019 को निचली अदालत द्वारा नियमित जमानत दे दी गई थी। इसके बाद में वो बाहर आए और प्रकरण ये आपने देखा होगा धीरे धीरे आगे बढ़ा, जहां पर सत्येंद्र जैन स्पेशल सेल में भी एक दूसरे कैदियों की सहायता से मसाज लेते हुए दिखाई दिए। वहां पर पूरी उनकी एक फाइव स्टार होटल जैसी व्यवस्था की गई थी और उसके बाद में वहां के जेलर के खिलाफ में भी आ, सरकार की तरफ से जो है एक्शन लिया गया था कानून के तहत। और उसके बाद में हमने देखा था कि कैसे दिल्ली की राजनीति को सेंट्रलाइज्ड कर दिया गया था, अरविंद केजरीवाल की चारों तरफ थू-थू होती हुई दिखाई दे रही थी। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट से दो बड़ी खबर है जो मैंने आपके साथ में शेयर की। पहली खबर यह है कि अरविंद केजरीवाल जो कि उनके खिलाफ में डिफेमेशन सूट है और उनके साथ साथ जो संजय सिंह है उनके खिलाफ भी दर्ज है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का रुख सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल ने किया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने 11,000 वोल्ट का झटका देते हुए अरविंद केजरीवाल की उस याचिका को खारिज करके दरअसल बड़ा फरमान जारी कर दिया है। बहरहाल इन दोनों ही मामलों को लेकर के आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जैसे ही मैं कोई नई रिपोर्ट रिलीज करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।